हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Agro Tech Study में। और बच्चों, मैं हूं अरविंद यादव। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सभी छात्र बहुत अच्छे होंगे। और आपको सूचना तो मिली गई होगी कि MPPAT का एग्ज़ाम जो है जून में होना है। कल मैंने वीडियो के माध्यम से आपको बता दिया था कि अब की बार एग्ज़ाम बहुत जल्दी हो रहा है और आपके पास जो समय है वो बहुत कम है। तो समय कम है और लगभग आप लोग देख रहे होंगे तो घबराना नहीं है। ऐसा नहीं है कि समय बहुत कम बचा है, हमारी तैयारी नहीं है, तो बिल्कुल नहीं घबराना है। क्यों? इसलिए नहीं घबराना है क्योंकि सभी बच्चों की यही स्थिति है। आप जिस जगह खड़े हैं वहीं सभी छात्र खड़े हैं। जो लोग एक साल से तैयारी कर रहे हैं वही भी ढील डाले थे अभी तक, ये सोच रहे थे कि अगस्त में एग्ज़ाम होगा, आराम से पढ़ लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। अब जून में एग्ज़ाम है और सब लोगों की तैयारी एक जैसी है, तो बिल्कुल ना घबराएं, बिल्कुल तसल्ली से और अच्छे से आप पढ़ना होगा आपको। तो निर्णय आपने ले लिया होगा कि करना क्या है। और शानदार अगर आपको पढ़ाई मिले तो आप लोग बिल्कुल सफल हो सकते हैं। आ, अब जो समय है आपको अच्छे से पढ़ना है, मेहनत करना है और किसी चीज़ में कोई कमी नहीं होना चाहिए। पहली बात तो ये है, प्रॉपर समय देना है पढ़ाई के लिए। जो छात्र अभी तक भटक रहे थे, घूम रहे थे, फिर रहे थे, या आईपीएल में या रील्स देखने में, इंस्टाग्राम चलाने में अभी तक लगे हुए थे, तो मैं उनसे आग्रह करूँगा, बार-बार यही कहूँगा कि अब समय कम बचा हुआ है, अब ये सब चीज़ पे रोक लगा दीजिए और अब पढ़ाई में लग जाइए। यदि आपको क्वालिफाई करना है तो, और आपको यदि ऐसे ही रहना है तो आप जो चाहें वह कर सकते हैं। बाकी यदि आपको क्वालिफाई होना है तो सच में अब समय आपके पास बहुत कम बचा हुआ है, लग जाइए अब तो, ठीक है। और क्या होता है कि बाद में सिर्फ पछतावा रह जाता है कि शायद कहीं कर लेते, पढ़ लेते तो सिलेक्शन हो जाता, ठीक है ना। जिस दिन रिजल्ट आता है ना, बाद में बहुत दुख होता है कि पढ़ लेते तो सिलेक्शन हो जाता। तो पछताना नहीं है, पछतावे से बचना है। तो अभी भी समय है, इतना समय बचा हुआ है कि अगर आपने टाइम टेबल से अच्छे से पढ़ लिया तो सिलेक्शन आपका कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है। बाकी जो छात्र बाहर जा चुके हैं उनसे ये कहना चाहूँगा कि बाहर घूमना फिरना और मोबाइल में टाइम पास करना कम कर दीजिए। और जो लोग सेल्फ स्टडी कर रहे हैं उनसे कहना चाहूँगा कि समय थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। अभी आप लोग चार पाँच घंटे पढ़ रहे होंगे, बाकी थोड़ा सा आप लोग छः सात घंटे कर दीजिए, जिससे आपका जो कवर जल्दी से हो सके, ठीक है। क्योंकि मैं आपको बता चुका हूँ कई बार, एक बार किसी भी चीज़ को पढ़ने से वह चीज़ याद नहीं रहती है।
कम से कम चार से पाँच बार उस चीज़ का रिवीजन करेंगे, तब जाके वो चीज़ आपको याद रहेगी। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि थोड़ा सा समय आप लोग बढ़ा दें सेल्फ स्टडी वाले, ठीक है। जिन लोगों ने स्टार्ट नहीं की है वह स्टार्ट कर सकते हैं, और जो बाहर नहीं जा सकते हैं, मध्यम वर्गीय परिवार से हैं, गरीब परिवार से छात्र हैं, उनकी हेल्प करने के लिए हम रेडी हैं। नीचे मोबाइल नंबर दे रखा है, नोट्स का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। पर हाँ, फ्री में नहीं रहेगा वो। फ्री में इसलिए नहीं क्योंकि फ्री की चीज़ की कोई वैल्यू नहीं करता है। जब आप उसकी वैल्यू नहीं करते तो कोई मतलब, इसलिए उसकी थोड़ी सी फ़ीस हमने ज़रूर रखी है। वो फ़ीस आप पे करके और अपने नोट्स पीडीएफ के रूप में प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब ज़्यादा समय ख़राब नहीं करेंगे। आज का टॉपिक है MPPAT practice test है बच्चों। प्रैक्टिस आज हमको आपको करा रहे हैं, तो जो भी क्वेश्चन है अच्छे क्वेश्चन हैं और जो बार बार पूछे जाते हैं वही प्रश्न हम लेकर आए। आप लोग इनको पूरा पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा, बहुत मज़ा आएगा। और सबसे अच्छी बात तो ये इसमें ये रहेगी कि आप कितना कर पा रहे हैं। अपने लेवल को भी आप लोग चेक कर सकते हैं कि अभी हम किस लेवल पर खड़े हुए हैं और कितने क्वेश्चन हमसे बन रहे हैं, ठीक है। तो देखिए शुरुआत कर लेते हैं हम इसकी।
शुरुआत कर लेते हैं बच्चों। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे वानस्पतिक दृष्टिकोण से केले का फल जाति का है, किस जाति का है। देखिए मतलब एक केले का फल होता है, इस प्रकार से होना चाहिए क्वेश्चन। तो ड्रुप होता है कि बेरी होता है, पोम या नट। आपको पता है कि केले के फल, सभी फलों के प्रकार होते हैं और इसमें दे रखा है, तो इसका जो आंसर सही होगा, केले के फल का जो प्रकार होता है वो होता है बेरी। क्या होता है आपका? बेरी आपका केले के फल का प्रकार होता है, ठीक है ना। चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, निम्न में से किसमें विटामिन सी की मात्रा सर्वाधिक है। आपको बताना है इनमें से कौन सा फल है जिसमें विटामिन सी सबसे ज़्यादा होता है। सभी आपको दिख रहे होंगे चारों जो फल है वो चारों खट्टे फल हैं, चाहे वह अमरूद हो, नींबू, सी है मौसम्बी और डी है आंवला। तो आपको पता होगा सी सबसे ज़्यादा विटामिन सी इस समय इसमें है, आंवले में। लेकिन यहाँ आंवला की जगह अगर मान के चलिए आंवला होता और एक ऑप्शन और होता जिसका नाम है बारवेंडस चेरी, तो ध्यान रखना बारवेंडस चेरी सही होता, बारवेंडस चेरी। ये फल में, इस फल में सबसे ज़्यादा विटामिन सी पाई जाती है, आंवला से भी ज़्यादा। याद रखना इसको, कई बार क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। तीसरा आपका पॉइंट है अलसी का परिवार है। अलसी का परिवार मतलब अलसी का कुल है। कौन सा कुल है? लेग्यूमिनेसी, लिनेसी, एस्टरेसी या अमरेंथेसी। तो बताइए अलसी का कौन सा कुल होता है, आपको बताना है। बिल्कुल सही आंसर होगा इसका लिनेसी, ठीक है। आपको पता है इसका लाइनम यूसीटैटिसिमम इसका बॉटनिकल नेम होता है, लाइनम या लिनम यूसीटैटिसिमम, और लिनेसी इसका कुल होता है। बाकी आपको पता है कि लेग्यूमिनेसी सभी दाल वाली फसलों का कुल होता है, ठीक है ना, ये ध्यान रखें। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार की ओर।
क्वेश्चन नंबर चार है, गन्ने के खेत के चारों ओर सनई की फसल की कुछ पंक्तियाँ बोना क्या कहलाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि गन्ने का अपना खेत है, उसके चारों ओर क्या लगा दी आपने? सनई की फसल लगा दी, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? आपको बताना है। उसको मिश्रित फसल कहेंगे, रक्षक फसल कहेंगे, सहचर फसल या सहायक फसल, क्या कहेंगे बताइए आप लोग। गन्ने के खेत के चारों ओर अगर आप सनई की फसल लगाते हैं तो उसे क्या कहेंगे? देखो गन्ने के जो सनई जो होती है ना, उसको बोला जाता है गार्ड क्रॉप, यानी रक्षक फसल कहा जाएगा, जिससे गन्ने की फसल को हम लोग नुकसान होने से बचा सकें या पशुओं से बचा सकें। ठीक है, पांचवा है मौसम्बी का वैज्ञानिक नाम। मौसम्बी का वैज्ञानिक नाम क्या है बच्चों? Citrus sinensis, Citrus aurantifolia, Citrus nobilis या साइट्रस रेटिकुलेटा। वैज्ञानिक नाम आपने याद किए होंगे तो आपको याद होंगे, बताइए क्या होता है। ध्यान रखना इसका बॉटनिकल नेम होता है साइट्रस साइनेंसिस। मौसमी क्या होता है? साइट्रस साइनेंसिस बॉटनिकल नेम होता है। छठवां क्वेश्चन है, इनमें से कौन से अंगूर की संकर प्रजाति है? बहुत अच्छा प्रश्न है, संकर, क्योंकि हाइब्रिड पूछा है इसलिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। तो अंगूर की संकर प्रजाति कौन सी है? अर्कावती, बेंगलोर ब्लू, पूसा सीडलेस या मस्कट। तो आपको बताना है कि हाइब्रिड वैरायटी कौन सी है। बिल्कुल आप लोग सही जा रहे हैं, इसकी सही जो वैरायटी है वो है अर्कावती। याद रखें कौन सी है? अर्कावती। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात है आपका, एक हेक्टेयर में पौधों की संख्या ज्ञात कीजिए जब अमरूद के पौधे की दूरी आठ इंटू आठ मीटर हो। कितने मीटर हो? आठ इंटू आठ मीटर हो। तो इसे ज्ञात करने का मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि एक हेक्टेयर, देखो यहाँ दे रखा है एक हेक्टेयर, तो एक हेक्टेयर बराबर होता है दस हज़ार, दस हज़ार वर्ग मीटर। याद रखना कितना? दस हज़ार वर्ग मीटर। तो कुछ नहीं करना है आपको, दस हज़ार वर्ग मीटर है जिसमें आठ इंटू आठ मीटर दे रखा है, तो आठ इंटू आठ मीटर का क्या कर देना है आपको, ये आपको इसको आठ आठ यानी चौंसठ हो जाएगा। यानी आप लोग यहाँ पे इसको हटा के क्या लिख सकते हो, इसको आप लोग करना चाहो तो आप लोग कर सकते हो, चौंसठ ही आप लोग यहाँ पे लिख लीजिए। कितना लिख लो आप लोग, चौंसठ ही यहाँ पे लिख लीजिए और चौंसठ का इसमें भाग दे दीजिए और जो निकल के आएगा, जो निकल के आएगा वो आप लोग कितना आएगा, ये चारों ऑप्शन में से कोई सा एक ऑप्शन निकल के आ जाएगा। इस प्रकार से आप लोग इसको ज्ञात कर सकते हैं। ये किसी भी, अ, किसी भी के पूछे, अभी यहाँ पर पूछ रहा है अमरूद का, किसी का भी पूछे तो इसी प्रकार से आपको ज्ञात करना होता है। ठीक है, तो आप लोग निकालेंगे तो कितना निकल के आएगा, लगभग निकल के आएगा एक सौ छप्पन पौधे। कितने पौधे? एक सौ छप्पन पौधे। ठीक है, फूल गोभी का वनस्पतिक नाम बताइए, तो फूल गोभी का वनस्पतिक नाम Brassica oleracea, variety botrytis, Daucus carota, Allium cepa या मूसा पैराडिसिका।
फूल गोभी का जो वानस्पतिक नाम होता है वो होता है ब्रिस्का ओलेरेसिया वेराइटी बोट्राइटिस, ठीक है। डेकस कैरेटो आपको पता है गाजर का है, एलियम सेपा आपका लहसुन का है और मूसा पेरेडिसिका केला का बोटनिकल नेम होता है। नवा क्वेश्चन है, कौन सा फल विटामिन ए में धनी है? मतलब सबसे ज़्यादा विटामिन ए किसमें पाई जाती है? आम, अमरूद, पपीता या केला? तो आपको पता है कि विटामिन ए सबसे ज़्यादा होती है पके हुए आम में। ऑप्शन सही होगा पका हुआ आम। देखिए आम है, गाजर है, पपीता है, याद रखना आम और पपीता दोनों ऑप्शन में आते हैं तो आम इसका सही आंसर होगा, ध्यान रखें आप लोग, ठीक है। गाजर सब्जियों में सबसे ज़्यादा गाजर में आता है, ठीक है ना, vitamin A. Question number next बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर आपका नौ हो गया था, दसवां क्वेश्चन आप लोग देखिए, दसवां क्वेश्चन, ठीक है ना। दसवां क्वेश्चन कहता है कि लोन लगाने की कौन सी विधि प्रचलित है? लोन, लोन मतलब जो गार्डन में हम लोग धूप घास लगाते हैं ना, उसमें लगाने की ये विधियाँ होती हैं। आपने टेंथ, ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा इनको। बीज द्वारा, टर्फ प्लास्टरिंग, टर्फिंग द्वारा या डिबलिंग विधि द्वारा, इनमें से कौन सी विधि ऐसी है तो सर्वाधिक प्रचलित है? बताइए आप लोग। ध्यान रखना सबसे अधिक प्रचलित विधि है डिबलिंग विधि। कौन सी विधि? डिबलिंग विधि। एक बात मैं यहाँ पे जरूर बताऊंगा, ये प्रचलित विधि है और लोन लगाने की सबसे जल्दी तैयार कौन सी धूप, मतलब धूप घास बहुत जल्दी तैयार हो जाती है, लॉन जल्दी तैयार होती है, वो कौन सी विधि में होती है, वो याद रखना आपका वो होती है टर्फ प्लास्टरिंग विधि में, ठीक है ना। यहाँ पे थोड़ा आप लोग कंफ्यूज मत हो जाना। निम्न में से कौन सी विधि आम के व्यावसायिक प्रसारण की काम आती है? जी हाँ, आपको पता है आम का दूसरा पौधा तैयार करने के लिए जो आपके व्यावसायिक प्रसारण में प्रयोग करते हैं वो कौन सी विधि है? बडिंग, गूटी, कटिंग या ग्राफ्टिंग। सब लोग जानते हैं कि ग्राफ्टिंग, ग्राफ्टिंग में भी वेनियर ग्राफ्टिंग होती है, ये सबसे ज़्यादा आम में प्रचलित है और इस विधि का सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है, ठीक है। बात करते हैं हम लोग आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है बारहवां क्वेश्चन भी देख लीजिए। निम्न में से कौन सी फसल हरी खाद के लिए उपयुक्त नहीं है? आपको पता है हरी खाद सबसे अच्छी बनती है किससे? सबसे अच्छी हरी खाद आपकी दलहनी फसलों से बनाई जाती है। और दलहनी फसल क्यों बनाई जाती है सबसे अच्छी, आपको पता होगा कि ये वायुमंडल से नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं, क्योंकि इनकी जड़ों में राइजोबियम नामक जीवाणु पाया जाता है। इसमें पूछ रहे कौन सी उपयुक्त नहीं है, तो लोबिया तो है दलहनी, ग्वार भी है, मूंग भी है, लेकिन ज्वार नहीं है। ज्वार आपकी ग्रामिनी कुल की है, इसलिए सबसे बुरी, कैसे बुरी का मतलब है इससे खाद नहीं बना सकते हम लोग हरी खाद। हरी खाद जानते होंगे क्या होता है, किसी भी दाल वाली फसल को उगाकर उसी खेत में जोत दिया जाता है जिससे वो खाद का काम करती है, ठीक है ना। आ, और इसमें सबसे जो प्रचलित फसलें हैं वो है एक सनई और दूसरी ढेंचा, दोनों काफ़ी प्रचलित हैं, दोनों से अच्छी हरी खाद बनाई जाती है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों के लिए कितने तत्व आवश्यक है? पौधों के लिए कितने तत्व आवश्यक हैं? सत्रह, छब्बीस, बारह या चौबीस। तो आपको पता है पौधों के लिए सत्रह पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। सत्रहवां पोषक तत्व कौन सा है? निकेल है। कब जोड़ा गया? उन्नीस सौ सत्तासी में। इससे पहले कितने थे? सोलह। याद रखना आप लोग, भूलना नहीं है, जिसमें आपको कई तरह के होते हैं, ध्यान रखना, मुख्य पोषक तत्व, द्वितीयक पोषक तत्व और लास्ट और सूक्ष्म पोषक तत्व, और एक होते हैं पहले वाले संरचनात्मक पोषक तत्व। तो इनको थोड़ा याद रखना, आपने पढ़ा होगा इस टॉपिक को तो याद होगा। चौदहवां क्वेश्चन है, जवाहर, गौरव तथा अंकुर किसकी किस्में हैं? जवाहर, गौरव तथा अंकुर ज्वार की, कपास की, उड़द की या सोयाबीन की। ये सोयाबीन नहीं है, सोयाबीन है, ध्यान रखना, और इसी यही आंसर सही है। जवाहर, गौरव, अंकुर सोयाबीन की ही महत्वपूर्ण किस्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा खरपतवार नाशी नहीं है? निम्न में से कौन सा खरपतवार नाशी नहीं है, मतलब जो खरपतवारों को नष्ट नहीं करता है। टू फोर डी ये तो है, ग्रामेक्सोन, पेंडीमेथालिन या जिब्रेलिक एसिड। तो आपको बताना है इनमें कौन सा खरपतवार नाशी नहीं है। तो आपको पता है ये शुरुआत की तीनों दवाइयों से खरपतवार नष्ट किए जाते हैं, लेकिन जिब्रेलिक एसिड एक हार्मोन है। जिब्रेलिक एसिड क्या है? हार्मोन है, और इसका प्रयोग खरपतवार नाशी के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, बथुआ का वानस्पतिक नाम, वानस्पतिक कुल कौन सा है? तो बथुआ का वानस्पतिक कुल बताइए आप लोग, चीनोपोडेसी, लिलेसी, सोलेनेसी या लाइनेसी। बथुआ का बॉटनिकल कुल कौन सा है? तो ध्यान रखना, इसका वानस्पतिक नाम क्या होता है पता है आपको? चीनोपोडियम एल्बम होता है और कुल है चीनोपोडेसी। बहुत सिंपल है। सत्रहवां है, अम्लीय मिट्टी का सुधार करते हैं। जी हाँ बच्चों, क्वेश्चन बहुत अच्छा है। अम्लीय मिट्टी का सुधार करते हैं, किससे करते हैं? चूना से, बोरेक्स से, जिंक सल्फेट से या जिप्सम से। तो अम्लीय मिट्टी जिसका पीएच मान सात से कम होता है वह अम्लीय मिट्टी कहलाती है, और इसमें आपका हाइड्रोजन आयंस की मात्रा और एल्यूमिनियम आयंस की मात्रा ज़्यादा होती है, जिस कारण उसका पीएच सात से कम होता है। तो इसको सुधारने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? याद रखना, चूने का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं अम्लीय मिट्टी को सुधार करने के लिए? चूने का प्रयोग किया जाता है। एक बात याद रखना, क्षारीय मिट्टी को सुधारने के लिए हमेशा जिप्सम का प्रयोग किया जाता है। कौन सी मिट्टी को? क्षारीय मिट्टी को। भाई मिट्टी जिसका पीएच हमेशा सात से क्या होता है? ज़्यादा होता है। ठीक है। नेक्स्ट है आपका, आलू एक परिवर्तित रूप है। आलू परिवर्तित रूप किसका है? जड़ का, पत्ती का, तने का या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपको बताना है आलू क्या है। आलू अब बहुत सारे लोग सोचते हैं कि नीचे लगता है, नीचे मतलब मिट्टी में लगता है तो क्या होगा, जड़। तो ये आंसर गलत है, बिल्कुल गलत है, क्योंकि आलू तने का परिवर्तित रूप है। किसका रूप है? तने का। तना जब फूल जाता है, अपने अंदर भोजन एकत्रित कर लेता है, तो उसे हम लोग कहते हैं आलू, ठीक है ना, और वो आपका तने का परिवर्तित रूप होता है। मैसूर का प्रसिद्ध गार्डन कहाँ है? मतलब मैसूर गार्डन कहाँ पर है बताइए आप लोग। Eden garden Kolkata, Vrindavan garden शालीमार गार्डन उपयुक्त मैसूर, मतलब कौन सा गार्डन मैसूर में प्रसिद्ध है ये कहना चाह रहे हैं। मैसूर आपको पता है कर्नाटक में है, ईडन गार्डन तो है नहीं है, वृंदावन गार्डन और शालीमार गार्डन। तो इसका आंसर सही होगा वृंदावन गार्डन। वृंदावन गार्डन कहाँ है? मैसूर कर्नाटक में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? मैसूर कर्नाटक में स्थित। बहुत सारे लोग इसको गलत करे आते हैं। वृंदावन गार्डन वृंदावन में नहीं है, वृंदावन गार्डन मैसूर कर्नाटक में स्थित है, ये याद रखें आप लोग। क्वेश्चन नंबर बीस की हम लोग बात करते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर बीस है, धान, गेहूं, मूंग फसल चक्र की गहनता बताइए। धान की फसल, गेहूँ फसल और मूंग, तीन फसलें हैं और फसल चक्र गहनता पूछ रहे हैं, तो दे रखें। इसको सॉल्व किया जाता है, कैसे किया जाता है मैं थोड़ा सा इसको बताना चाहूँगा। देख लीजिए क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है फसल चक्र की गहनता बराबर फॉर्मूला होता है कि फसलों की संख्या, फसलों की साल में फसलों की संख्या। तो फसलों की संख्या कितनी है? एक, दो, तीन। आपको पता है कितनी फसल है? तीन फसल एक ही सीजन में ली गई है, धान खरीफ में, गेहूँ मूंग में, और मूंग गेहूँ कब ली गई है? रबी में, और मूंग कब ली गई? जायद में, ठीक है ना। एक साल में तीन फसल ली गई है, कोई दिक्कत? तीन सीजन होते हैं आपको पता है, और एक साल है, कितनी है? एक साल है, और बट इंटू कर कितना कर देते हैं? हंड्रेड। तो ये इसमें करेंगे तो तीन सौ हो जाएगा, और तीन सौ बटा एक मतलब बराबर कितना आ जाएगा आपको? तीन सौ परसेंट। कितना परसेंट? तीन सौ। इसका आंसर होगा डी। इस प्रकार से ज्ञात करते हैं फसलों की संख्या बटे ईयर, फसलों की संख्या बटे ईयर, मतलब कितने ईयर में कितनी फसलें ली गई हैं, उस हिसाब से इसको ज्ञात कर लिया जाता है फसल चक्र की गहनता। इसके बाद इक्कीसवां क्वेश्चन है, अरहर यानी पिजन पी इसको बोलते हैं इंग्लिश में, सामान्यतया जाना जाता है। इसको और क्या बोलते हैं अरहर को? ब्लैक ग्राम कहते हैं, क्या ग्रीन ग्राम, बंगाल ग्राम या रेड ग्राम। तो अरहर को क्या कहते हैं? आपको पता है कि अरहर जो होती है ये लाल कलर की होती है, तो इसलिए इसको रेड ग्राम कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? रेड ग्राम। देखो ब्लैक ग्राम किसको कहते हैं, ध्यान रखें उड़द को। ग्रीन ग्राम किसको कहते हैं? मूंग को। और बंगाल ग्राम किसको कहते हैं? चना को। और रेड ग्राम आपको बता ही दिया, ये अरहर को कहा जाता है। तो आप लोग इनको सबको याद रखें, एग्जाम में पूछ लिया जाता है, इसलिए ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बाईस, देखिए गेहूँ में सिंचाई करने की क्रांतिक अवस्था होती है। तो कौन सी अवस्था गेहूँ में सिंचाई करने की होती है? क्रांतिक, वह भी क्राउन जड़ें निकलने पर, देर से फुटाव अवस्था पर, दुग्ध अवस्था पर, या एक ऑप्शन और होगा कोई नहीं। एक ऑप्शन और होगा कौन सा? कोई नहीं, ठीक है ना, ध्यान रखें। तो बताइए गेहूँ में सिंचाई करते हैं, आपको पता है कि उसकी जो क्रांतिक अवस्था होती है वो आती है इक्कीस दिन में। कितने दिन में आती है? ध्यान रखना, इक्कीस दिन में गेहूँ की क्रांतिक अवस्था आती है बुवाई के बाद। और वो होती है आपकी कौन सी अवस्था, ध्यान रखना सी आर आई। इंग्लिश में सबने पढ़ा है सी आर आई, इसको बोलते हैं क्राउन रूट इनिशिएशन, यानी क्राउन जड़ें निकलने पर। ये आंसर इसका सही हुआ। क्या होता है? क्राउन रूट इनिशिएशन इक्कीस दिन में आती है गेहूं में, जो कि क्रांतिक अवस्था होती है। सबसे सिंपल क्वेश्चन है और सब जानते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थाला सिंचाई विधि साधारणतः उपयुक्त है।
थाला, थाला का मतलब होता है कि इसमें क्या बनाया जाता है, एक गोल घेरा बनाया जाता है और उसमें किसी भी जनरली पेड़ पौधों के लिए प्रयोग की जाती है, फसलों के लिए प्रयोग नहीं की जाती। तो इसका आंसर सही कौन सा होगा? धान फसलें में, तिलहनी में, फल बागों में, कोई नहीं। तो इसका आंसर सही होगा फल बागों में। जो फल होता है आपका, जैसे मान के चलिए ये आपका पपीता है और ये खड़ा हुआ है, तो इस प्रकार से, तो इसके चारों तरफ गोला बना देते हैं मिट्टी से जनरली और पानी भर देते हैं। इसको थाला विधि या रिंग मेथड इंग्लिश में कहा जाता है। क्लियर बच्चों? आगे बढ़ने से मैं पहले आपको बताना चाहूँगा MPPAT की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए कि तैयारी तो आप लोग कर रहे हैं, पर इस प्रकार से तैयारी करें, सिलेक्शन होना चाहिए आपका, मक्कारी ना करें, मेहनत करें। और आईपीएल जो इस समय चल रहा है, जो आपकी बर्बादी का कारण बन सकता है, उससे बचें। रील्स, इंस्टाग्राम जो सबसे ज़्यादा आज की डेट में परेशानी दे रहा है बच्चों के लिए, इससे बचें। और इन दो चीज़ों से यदि आप लोग बच गए तो मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप लोग सफलता प्राप्त ज़रूर कर लेंगे। ठीक है, सही दिशा में सही मार्गदर्शन अगर आपको मिले तो बिल्कुल आप, बिल्कुल मुझे पूर्ण विश्वास है आप लोग सफलता प्राप्त कर सकें। पर मार्गदर्शन आपको सही मिल पा रहा है कि नहीं मिल पा रहा है, कुछ कहना संभव नहीं है। देखो, बच्चे बाहर जाते हैं पढ़ने के लिए, मुझे अच्छी तरह मालूम है, बाहर जा कर के बहुत सारे बच्चे तो रूम पर सोते रहते हैं, उनके ना सोने का समय निश्चित होता है, ना ही उठने का समय निश्चित होता है। इस वजह से वह असफल हो जाते हैं और जो भी पैसा खर्च करा करा के घर भागे आते हैं। तो ऐसे दोस्त यारों से भी बचें आप लोग, उनको समझाएं यदि आपको इस प्रकार के मित्र हैं तो, और आप पढ़ें, कोई कमी नहीं होना चाहिए। माँ बाप आपको पढ़ा रहे हैं, ये आपका सौभाग्य है कि वो आपको बाहर जाने के लिए वहाँ पर आपको पैसा खर्च कर रहे हैं, तो आप उनकी जो आशा है उसको आ, बनाए रखें और उनकी आशाओं पर खरे उतरें, निराशा में ना बदलें, क्योंकि अगर निराशा उनको मिलेगी तो उनका जो विश्वास है वो आपसे उठेगा और जीवन में आपके आगे बहुत परेशानियों का आपको सामना करना पड़ेगा यदि माता पिता को आपने निराश किया तो। इसलिए अपनी जो मेहनत है उसमें किसी प्रकार की कमी नहीं होना चाहिए। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। उम्मीद करता हूँ सभी छात्र मेरी बातों को समझेंगे और आगे जो गलतियाँ कर रहे हैं उनको सुधार करके आगे बढ़ेंगे। लवणीय पानी की दिशा में सबसे उपयुक्त सिंचाई विधि कौन सी है? लवणीय पानी, मान के चलिए कि आपका जो सिंचाई करने के लिए पानी है वो लवणीय है, मतलब उसमें लवण की मात्रा ज़्यादा है, मतलब कह सकते हैं खारा पानी है, तो कौन सी सिंचाई विधि सबसे बेहतर मानी जाएगी? बूंद या टपक विधि, बौछारी विधि, कूड़ विधि या बाढ़ विधि? तो इसका आंसर सही होगा बूंद या टपक विधि। आपको पता है इसको ड्रिप सिंचाई कहते हैं और ये आपको इजराइल से आई थी। इजराइल के एक वैज्ञानिक थे सिमचा बिलास, उन्होंने इस विधि का आविष्कार किया था, बूंद बूंद टपक विधि का, जिसको ड्रिप इरिगेशन के नाम से जानते हैं। और सबसे ज़्यादा इस विधि का उपयोग वहाँ पर किया जाता है जहाँ पर पानी की कमी होती है, ठीक है ना। तो महाराष्ट्र राज्य में सबसे ज़्यादा इस विधि का प्रयोग किया जा रहा है आज की डेट में यदि हम लोग बात करें तो, ठीक है। बौछारी विधि भी है, लेकिन इसका आंसर सही है बूंद विधि, क्योंकि एक इसमें क्वेश्चन और बनता है, बड़ा कंफ्यूज करता है। देखो क्वेश्चन क्या पूछा है, अगर पानी लवणीय है तो आप लोग बूंद या टपक विधि का प्रयोग करेंगे। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन अगर थोड़ा सा घुमा देता कि लवणीय मिट्टी है, आपकी मिट्टी कौन सी है, लवणीय क्षारीय मिट्टी है जिसका पीएच सात से ज़्यादा है, बंजर भूमि है, तो वहाँ पर आप कौन सी सिंचाई की विधि का प्रयोग करेंगे, तो वहाँ पर जो आंसर सही होगा वो होगा बाढ़ विधि, ठीक है ना। तो कंफ्यूज ना हो, बिल्कुल आपको इस प्रकार से याद रखना है कि क्वेश्चन पूछ क्या रहा है। क्लियर। चलिए, अब कोई कोई पूछ तो ऐसे दिमाग में तो नहीं चल रहा है कि सर बाढ़ विधि क्यों प्रयोग, बाढ़ विधि का मतलब होता है पानी सबसे ज़्यादा खेत में दिया जाता है, जिससे लवण जो होते हैं मिट्टी में जो होते हैं ना वो पानी में घुल करके वो खेत से बाहर निकल जाते हैं, इसलिए बाढ़ विधि का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। या पानी में घुल करके लवण नीचे लीच कर जाते हैं, इसलिए बाढ़ विधि का प्रयोग लवणीय या क्षारीय मिट्टी में किया जाता है। क्लियर हुआ कि नहीं? क्वेश्चन नंबर 25 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 25 क्या कहता है कि सीड ड्रिल को किस अंतर के लिए समावेशित नहीं किया जा सकता। पंक्तियों की आपसी दूरी, ये तो हम लोग बिल्कुल क्लियर कर सकते हैं, पंक्तियों की तो आपसी दूरी हम लोग रखते हैं सीड ड्रिल से, जितना मैनेज करना चाहें उतना कर सकते हैं। दूसरा है बीज की गहराई, जितना हम गहराई पे बोना चाहें ये भी हो जाएगा आपका समावेशित। बीज दर, जितनी हम डालना चाहें खेत में उतनी। बीज दूरी, बीज की दूरी भी हम लोग निश्चित कर सकते हैं कि नहीं, तो नहीं, ये आंसर आपका सही होगा। ध्यान रखना कि सीड ड्रिल को बीज दूरी हम लोग डिस्टेंस जो होती है सीड से सीड की वो हम लोग निश्चित नहीं कर सकते। बाकी बीज दर कितने खेत में डालना है वो भी कर सकते हैं, बीज की गहराई कितने करना है वो भी हम लोग सीड ड्रिल से कर सकते हैं, पंक्तियों की आपस की दूरी भी निश्चित कर, लेकिन सीड से सीड की दूरी नहीं कर सकते, पंक्ति से पंक्ति दूरी निश्चित कर सकते हैं। छब्बीसवां क्वेश्चन है, फ्लेरिस माइनर कौन सी फसल में सामान्य खरपतवार है? आप जानते हैं फ्लेरिस माइनर के दो तीन नाम है, बंदरा बंदरी भी बोलते हैं इसको, और आपका गेहूँ का मामा बोलते हैं, नकलची खरपतवार बोलते हैं, और ये आपका गेहूँ की फसल का मुख्य खरपतवार होता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, बथुआ का वानस्पतिक नाम बताइए। Cyperus rotundus, Chenopodium album, Eleusine indica या साइनोडोन डेक्टालाइन। तो आपको पता अभी बताया था चीनोपोडियम एल्बम होता है, साइप्रस रोटेंडस ये आपका मोथा का है, ध्यान रखें आप लोग, और साइनोडोन डेक्टालाइन आपका दूब घास का होता है। ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा। ठीक है, बथुआ का कुल चीनोपोडी से अभी क्लियर किया था मैंने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिप्सम के प्रयोग से किस मिट्टी को सुधार करते हैं? अभी जस्ट बताया था मैंने, अम्लीय मिट्टी, क्षारीय मिट्टी, लवणीय मिट्टी या चूनेदार मिट्टी। अब क्षारीय मिट्टी और लवणीय मिट्टी में ये कंफ्यूजन होता है कि जिप्सम से क्षारीय सुधार है कि लवणीय सुधार है। क्षारीय और लवणीय मिट्टी क्या होती है आप लोग जानते हैं, सात से ऊपर पीएच है क्षारीय, और साढ़े आठ से भी यदि ऊपर है तो लवणीय मिट्टी उसको कहा जाता है। क्लियर है कि नहीं है? तो जिप्सम सुधार सकते हैं सिर्फ क्षारीय मिट्टी। और लवणीय को सर किससे सुधारेंगे फिर? तो लवणीय को सुधारते हैं, ध्यान रखना, लीचिंग द्वारा। किसके द्वारा? लीचिंग। लीचिंग क्या होता है सर? तो लीचिंग का मतलब होता है कि खेत में पानी भरते हैं, क्या भरते हैं? पानी, जिससे जो लवण होते हैं वो पानी में घुल जाते हैं और नीचे अंडरग्राउंड चले जाते हैं। तो लीचिंग द्वारा लवणीय मिट्टी को सुधारा जाता है और क्षारीय मिट्टी को जिप्सम के द्वारा सुधारा जाता है। केंद्रीय मृदा लवणता शोध संस्थान कहाँ स्थित है? दिल्ली, देहरादून, नागपुर या करनाल। तो केंद्रीय central soil salinity research institute कहाँ है? ध्यान रखें, ये है आपका करनाल हरियाणा में। कहाँ पर है? करनाल हरियाणा।
क्वेश्चन नंबर तीस, जो कि इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन होगा, मृदा पीएच निम्न के द्वारा बढ़ाया जाता है। तो पीएच कैसे बढ़ाते हैं? तो आपको पता है कि अम्लीय मिट्टी में चूना डालते हैं जिससे पीएच बढ़ जाता है, क्योंकि अम्लीय मिट्टी का पीएच मान कितना होता है? सात होता है, सात से कम होता है, सॉरी सात से कम होता है, तो चूना जैसे डालते हैं और पीएच बढ़ जाता है, ठीक है ना। तो इसका आंसर सही होगा चूना। उम्मीद करता हूँ थर्टी क्वेश्चन में से लगभग ट्वेंटी फाइव या ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन जितने भी क्वेश्चन आपसे बने, बहुत अच्छी बात है। थर्टी में से थर्टी भी जिनके बने होंगे उनके लिए बधाई, शुभकामनाएं। बहुत अच्छे पढ़ रहे हैं आप लोग। इसी प्रकार आप लोग, बहुत सरल क्वेश्चन है ये तो खैर, और इनमें से क्वेश्चन आते हैं आपको इतना पता जरूर लग रहा होगा क्योंकि क्वेश्चन इस प्रकार के हैं। आप पुराने पेपर उठा के देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा इनमें से किससे कितने क्वेश्चन आपके एग्जाम में बने, ठीक है। पुराने क्वेश्चन भी आप लगाते जरूर चलें जिससे आपको एक आइडिया लग सके कि किस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं, ठीक है ना। बिल्कुल भी इस समय आपको भैया भटकना नहीं है। बहुत सारे, बहुत ज़्यादा छात्र जो है भटक जाते हैं इस समय, पता नहीं क्या क्या दिमाग में सोचते हैं, उल्टी सीधी चीज़ें दिमाग में नहीं आना चाहिए। बहुत सही लाइन है, पढ़िए, मेहनत करिए और सफलता प्राप्त करिए, ठीक है। हम आपके साथ हैं, बाकी आपको जहाँ ज़रूरत लगे आप लोग हमें याद कर सकते हैं। मोबाइल नंबर आपको अच्छी प्रकार से स्क्रीन में दे रखें, वहाँ से आप लोग उनको नंबर से आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे जो भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। बाकी MPPAT के नोट्स के लिए आप लोग मिल सकते हैं। आपके जूनियर हैं, ट्वेल्थ में आए, उनको हमारा एप्लीकेशन के बारे में जरूर बताएं। Agro tech study application play store से आप लोग उसको जो है डाउनलोड कर सकते हैं। प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद आप ट्वेल्थ का कंप्लीट कोर्स हमसे प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। चलिए बच्चों, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बच्चों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।